ओम शांति। आज 22 मई 2021 है। आज के मुरली के Slogan में बाबा ने विशेष रूप से संगठन का महत्व बताया है। संगठन में शक्ति है, बल है। कोई भी कमज़ोर आत्मा संगठन के अंदर आती है तो उन्हें शक्ति की महसूसता होती है, उन्हें बल मिल जाता है। बल न केवल बाहुबल परंतु आत्मिक बल, मानसिक बल प्राप्त होता है। इसलिए बाबा कहते बच्चे अपने आप को कभी भी संगठन से किनारा नहीं करो। तो आज का Slogan भी विशेष इस रूप पर है, संगठन पर। तो सुनते हैं आज की मुरली का Slogan. ब्राह्मण संसार में सर्व का सम्मान प्राप्त करने वाले ही तख्त नशीन बनते हैं। तख्त पर वही बैठते हैं जिसके अंदर राजाई संस्कार हो, और राजाई संस्कार उनके अंदर आते हैं जिन्होंने अपने कर्मेंद्रियों पर राज्य किया हो और साथ-साथ सर्व के दिलों पर भी राज्य किया हो। इसलिए बाबा ने कहा स्वराज्य अधिकारी ही विश्व राज्य अधिकारी है। स्वराज्य अधिकारी से विश्व राज्य अधिकारी बनने की जो बीच का सफ़र है उसमें सबसे महत्वपूर्ण बात है तो वो है ब्राह्मण संसार के अंदर संस्कार मिलन का राज करना। क्योंकि जिन्होंने अपने कर्मेंद्रियों को राज्य किया है, जीता है, वो कहाँ पर और कैसे प्रत्यक्ष रूप से पता चलेगा? वो पता चलेगा संगठन के अंदर। अकेले ही राज कर रहे हैं, सुंदर नृत्य कर रहे हैं और लोग उसको देख करके वाहवाही कर रहे हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। बड़ी बात तब है जब संगठन के अंदर संस्कार मिला करके चले, ताल से ताल मिला करके चले, तो वही बात बड़ी बात है। क्यों? क्योंकि संस्कार मिला करके चल पाना माना ही दूसरों को संतुष्ट करना, और संतुष्ट करना माना ही दूसरों से सम्मान प्राप्त करना। तो आज कहा जिन्होंने सम्मान प्राप्त किया है ब्राह्मण संसार के अंदर, वही तख्त नशीन बन सकते हैं। तो एक दूसरे के सम्मान प्राप्त करना और संस्कार मिला करके चल पाना, इसके लिए तीन विशेष बातें हैं। एक है सहन करने की शक्ति, दूसरा है नम्रचित होकर के चल पाने की शक्ति, और तीसरा है त्याग भाव। तो इन्हीं तीन बातों को ध्यान में रखते हुए हमारे पूर्वज आदरणीय क्वीन मदर, जो कि हमारी बड़ी दीदी मनमोहिनी दीदी जी की लौकिक मदर थी, उन्होंने बहुत विशेष Slogan दिया है। वो है झुक झुक मर मर सीख सीख। झुकना माना नम्रचित होकर के चलना, मरना माना सहनशील होकर के चलना, और सीखना माना अहम भाव का त्याग करके चलना। तो ये तीन बातें हम संगठन में रह करके हम चले तो हम अपने संस्कारों का राज सहज ही कर पाएंगे, रास मिला सकेंगे और ब्राह्मणों को संतुष्ट कर पाएंगे, उनसे सम्मान प्राप्त कर पाएंगे। क्योंकि ब्राह्मण आत्मा माना वो श्रेष्ठ आत्माएं हैं जिन्हों को, जिन्होंने बाबा ने सेलेक्ट किया है और वही राजयोगी ज्ञानी तो आत्माएं ही हमारे भविष्य के भी साथी हैं। तो उन्हों से सम्मान प्राप्त करना माना ही तख्त नशीन प्राप्त करना है। तो चले इन तीन बातों का विशेष ध्यान में रख करके हम संगठन में चले और सब का सम्मान प्राप्त करें। ओम शांति।